Anno domini का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Anno domini को शॉर्ट में AD भी कहा जाता है, जो एक लैटिन फ्रेज है और इसका मतलब होता है in the years of our Lord, यानी कि Anno domini का मतलब होता है कि भगवान के साल या भगवान के जन्म के बाद के जो साल हैं, यानी कि जो ईसा मसीह के जन्म के बाद के जो साल होते हैं या ईयर हैं, उनको Anno domini कहा जाता है। यानी जो ईसा मसीह के जन्म से पहले का समय है उसे हम बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट कहते हैं और उनके जन्म के बाद का जो समय है उसे AD कहा जाता है। जैसे AD 2024 का मतलब है कि ईसा मसीह का जो ट्रेडिशनल डेट है जन्म की, उनके बाद 2024 साल हो चुके हैं, तो उसको AD 2024 हम कहेंगे। तो Anno domini को शॉर्ट में AD भी कहा जाता है। इसका मतलब है कि ईसा मसीह के जन्म के बाद का जो समय है उसे Anno domini कहा जाता है। इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और उसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।